यह देखने में आ रहा है कि जनपद मुझफवनगर में कई प्रकार के लोग राशन सामगरी वित्रण करने के सम्मंद में जनपद में घुम रहे हैं लेकिन उनके पास ना इस प्रकार से कोई प्रसाशन का या पोलिस का या कहीं से कोई अनुमतिय पास है कल से जनपद में इसके सम्मंद में एक मुहिम वह एक अभिहान चलाया जायागा कोई भी ऐसा व्यक्ति यदि पाया जाता है जो कोई भी राशन सामगरी या अन्य कोई भी सामगरी बाटरे के नाम पे शहर में जनपद में देहात में कहीं भी घुमतावा पाया जाता है बिना पर्मीशन के बिना प्रॉपर अथॉरिटी के बिना प्रॉपर पर्मीशन के तो उसके विरूत नक्यवल मुकदमा दर्श किया जाएगा बलकि जान पूछ कर कुरूना संक्रमण के समय में लापरवाही बरतते हुए जनपत की सभी लोग की जान को खत्रे में डालने के में अभ्योग धर्श किया जाएगा इसी के साथ साथ दूसरी चीज यह भी देखने में आ रही है कि बहुत सारे ऐसी लोग हैं जो मोटर साइकल पे घूम रहे हैं जिनमें से एक विक्ति के पास कोई पास हो सकता है कोई आइकार हो सकता है लेकिन दूसरा विक्ति उनका या कोई अन्य विक्ति है इसमें पूर में भी चेकिंग में कई ऐसे सरकारी करमचारी पकड़े गए हैं कुछ मीडिया करमचारी पकड़े गए हैं मैं फिर से इसके संबन में स्पष्ट कर दे रहा हूं कि कल सुभा से मुझफर अगर पुलिस मोटर साइकल पे चलने वाले प्रते एक व्यक्ति की चेकिंग करेगी और जहां मोटर साइकल पे दो व्यक्ति चल रहे हैं वहां यह देखा जाएगा कि वो क्यों चल रहे हैं यदि कहीं पर भी दो व्यक्ति एक मोटर साइकल पर पाए जाते हैं जिनका कोई दूसरे व्यक्ति का उस पर होने का कोई जबूरी नहीं है कि एक साथ दो आदमी चले मोटर साइकल पे तो उनके विरुद बहुत कठोर कारवाई मुजफर अगर पुलिस द्वारा की जाएगी मैं आप सभी लोगों से पुने अनुरोध करता हूं कि केवल अपने घरों से तभी बाहर निकले जब कोई आफशक्ता हो या कोई अन्य प्रकार की आपकी जरुवत हो या अमर्जंसी हो या मेडिकल अमर्जंसी हो मोटर साइकल पे नकली पास, फर्जी पास, फर्जी आईकार्ड, मेडिया के नाम पे फर्जी प्रकार से किसी भी प्रकार से कोई आईकार्ड बना लेना, उसको इस्तमाल करना एक परतित होता है कि आप इस संक्रमन इस आपदा के समय में सभिलों की जान से खिलवाड करने का प्रयास कर रहे हैं किसी भी प्रकार से तब तक बाहर ना निकले जब तक आपका बहुत जरूरी काम नहां और कोई ऐसा व्यक्ति आपके साथ ना पाया जाए जिसके पास स्वयम की पर्मिशन, आई कार्ड या अथोरिटी ना हो उस समय बाहर निकलने की थैंक यू